उतरप्रदेश के बहरराइच नानपारा नवाब गंज रापती नदी में जानकी घाट पर सोमवार की सुबह जल लेने के लिए नदी में उतरे दो कावरिया गहरे पानी में डूब गए हैं घाट पर मौजूद अनकावरियों ने इसकी सूचना पुलिस को दे दी है जिसके बाद वहां तुरंत गौता खोरवा कावरियों ने तीन घंटे की मेहनत के बाद दोनों को नदी से बाहर निकाला एक युवक की मौत हो गई जबकि दूसरे युवक की अस्पताल ले जाते वक्त हाथसे में मौत हो गई हाथसे के दौरान जानकारी के बाद मरतक के परीजनों को जब इसकी जानकारी मिली तो उनमें कहराम बच गया नवावगंज थाने के मंगलीनात मंदिर पर हाथ सूमवार को हजारों कावडिया राप्ती नदी में जान की घाट से जल लेकर चड़ाने के लिए जाते हैं किगाट के लिए जल भरने के लिए गए थे इसी दौरान ये हाथसा घटित हो गया दोनों गहरे पानी में चले गए जिसके चलते ये दर्दनाक हाथसा पेश आया बहराइच से ये थी प्रकाश श्रीवास्तव की रिपोर्ट